हेलो एवरीवन, देखिए एनसीईआरटी का ही exercise का क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर 5। इस क्वेश्चन में देखो क्या कहता है, a person needs a lens of power -5.5 dioptre. ठीक है, एक पर्सन है उसको कितनी पावर का लेंस चाहिए, -5.5 dioptre for correcting his distant vision. मतलब उसका डिस्टेंट विजन खराब है। डिस्टेंट विजन किस में खराब होता है, मायोपिया में। ठीक है, मायोपिया में खराब होता है, मैं वैसे आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो डिस्टेंट विजन के लिए उसको सही करने के लिए कितना पावर का लेंस चाहिए, -5.5 डायोप्टर का। और for correcting his near vision, और नियर विजन का करेक्ट करने के लिए उसे कौन सा लेंस चाहिए, कितनी पावर का, +1.5 डायोप्टर। तो so what is the focal length of the lens required for correcting the distant vision and near vision. ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखो कैसे, पावर आपको दे रखी है, आपको फोकल लेंथ निकालनी है, तो फॉर्मूला आपको पता ही है, सीधी सी बात है। ठीक है, इतनी ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन और इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। ठीक है, यहाँ से आपको पता चल गया था कि डिस्टेंट विजन की वजह से हमें पावर ऑफ लेंस कितना चाहिए, -5.5। तो कौन सा डिफेक्ट है इसमें, डिस्टेंट विजन खराब है तो मायोपिक, मायोपिया, और मायोपिया के अंदर लेंस कौन सा यूज होता है, कनकेव। कौन सा लेंस यूज होता है, कनकेव। फिर नियर विजन को करेक्ट करना है, नियर विजन में कौन सा होता है जिसमें नियर का नहीं दिखता, हमें दूर का दिखता है, वो कौन सा होता है, हाइपरमेट्रोपिया। ठीक है, तो हाइपरमेट्रोपिया और उसमें कौन सा लेंस यूज होता है, कन्वेक्स। तो ये सब बातें आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो बस अब हम क्वेश्चन कर लेते हैं। ये तो सिंपल सा क्वेश्चन था। देखो अगर मैं ए पार्ट सोल्व करता हूँ इसका, डिस्टेंट विजन वाला, डिस्टेंट विजन के लिए मुझे फोकल लेंथ निकालनी है। ठीक है, तो डिस्टेंट विजन के लिए अगर फोकल लेंथ निकालनी है तो पावर हमें गिवन है उसकी कितनी है, -5.5 डायोप्टर। क्लियर है इतनी बात या नहीं? ठीक है, फोकल लेंथ निकालनी है तो फोकल लेंथ कैसे निकलती है, देखो पावर का फॉर्मूला होता है 1/f, और फोकल लेंथ मीटर में होती है और पावर डायोप्टर में होती है, तभी ये फॉर्मूला बनता है। ठीक है, ये मैं बार बार क्यों बताता हूँ, क्योंकि कई बार फोकल लेंथ आपके पास सेंटीमीटर में निकलती है। ठीक है, जब वी और यू दिया होता है, तो अगर पावर निकालनी है तो सबसे पहले फोकल लेंथ को मीटर में कन्वर्ट करना होता है, तभी पावर डायोप्टर में आती है। ये बात याद रखने वाली है। ठीक है, तो सिंपल सी है। तो ये एफ क्या हो जाएगा, फॉर्मूला एफ का 1/p, और ये आ जाएगा 1 अपॉन में -5.5, या नहीं। ठीक है, इसको सोल्व करेंगे फर्दर, इसका 10 लगेगा पॉइंट हटा के तो ऊपर चला जाएगा 10, ये आ जाएगा 55 माइनस के, और इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो 5 2 ज़ा 10 एंड 5 1 1। ठीक है, और इसको डिवाइड कर लो 2 और 11, देखो नहीं जा रहा तो पॉइंट लगेगा। ठीक है, और 0 लग जाएगी एक। क्लियर, अब जाएगा 11 1 ज़ा 11, यहाँ कितना आ जाएगा 9 0, 11 8 ज़ा 88। ठीक है, तो बस इतना बहुत है। तो 0.18 माइनस के 0.18 मीटर फोकल लेंथ आई है हमारे पास। ठीक है, और कौन सा लेंस है ये बता देता हूँ, डिस्टेंट विजन में कौन सा लेंस था, कनकेव लेंस यूज़ होगा। क्लियर, चलो बी पार्ट देखते हैं इसका। बी पार्ट क्या है, नियर विजन का। नियर विजन में भी सेम ही होगा, इसमें पावर कितनी गिवन है हमें, देखो near vision needs a lens of power कितना, प्लस के 1.5 डायोप्टर। ठीक है, तो पावर का फॉर्मूला हमें पता है 1/f होता है, तो एफ का क्या हो जाएगा 1/p, तो 1/1.5। इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो क्या होगा, सोचो, ठीक है। अब तो आप बता सकते हो ना पॉइंट हटाना है यार, पॉइंट हटाने का क्या होता है, 10 लगेगा तो 10 ऊपर चला जाएगा, ये 5 2 ज़ा 10, 5 3 ज़ा 15, क्लियर। अब इसको डिवाइड कर लो, ये रहा 2, ये रहा 3, और ये नहीं जाएगा तो पॉइंट लगेगा, तो ये 0, तो 3 6 ज़ा 18, 2 0, फिर अगेन 3 6 ज़ा 18, ठीक है, क्लियर इतनी बात। तो ये आ गया आपके पास 0.66 मीटर, ये फोकल लेंथ आ गई इसकी, ठीक है। और ये नियर विजन का था, मतलब नियर विजन ठीक करना है इसको, नियर विजन ठीक मतलब नियर विजन खराब किस में होगा फिर, हाइपरमेट्रोपिया में होता है, ठीक है, नियर का नहीं दिखता। तो ये कौन सा लेंस यूज़ होता है यहाँ पर हमारे पास, कन्वेक्स लेंस यूज़ होता है, ठीक है, समझ रहे हो, ओके thank you.